अब देखिए हैदराबाद से तक औरडर आ रहा है और मतलब पट्टा के बर में क्या ही बोलू भी हार तो बहुत छोटा हो गया तो कैंडल से जैसे अगर दिवाली का टाइम अगर नहीं का तो हम लोगा एक दिन का सेल यह फोर से फाइफ लाक्स चक चाता है एक दिन का सेल च चार से पांच लाख वही बिमारू राज्य की महिला कमा रही है जिसको आप कहते हैं बहुत पीछ रहा है बहुत ज्यादा लिट्रसी रेट गुटने में है और यह जो कांडल से बनते हैं देख लीजे इसका जो जगा है वो यहीं है यहीं से जो है वो दो चार दस लागी कम दो जौपाइए होती है और यहीं से जो है इसमें हम लोग वैक्स डालते हैं और निकालने के लिए अराम से और आसे मोड़ते हैं इसके अंदर से कैसा वैक्स निकलता है तो यह निकला है इसके अंदर से अगर कोई बिजनेस शुरू करना चाहता है मीनीमम कितना तो सबके अपने पॉकिट के ऊपर डिपेंड करता है लेकिन अगर हम अपना बता हैं तो हम जब स्टार्ट किये थे वह हम 10,000 से स्टार्ट किये थे नमस्ट कार मैं ओंचलि और आप देख रहे हैं दैंडेन स्टोरीजॉई अगर बात बिहार की महिलाओं के बारे में कीजा तो आप उनकी दूर्दशा देखते हैं कि उनको घर से निकलने नहीं दिया जाता है उनको पढ़ाई लिखाई में जादा मौके नहीं मिलते हैं उन्ह कि आपको बता दू कि क्राफट एज एक ऐसा जगह है जहां पर बहुत अलग अलग तरीकी की पेंटिंग साब को यहां पर देखने को मिलेंगी अलग अलग क्राफ का मतब समझ सकते हैं कि घर में सजाने वाली जो समान होती है उनको यहां पर बनाया जाता है बहुत खुबसू या फिर बहुत तरीके की आर्ट इन्हों ने सिखाया है अपने स्टूरेंस को या फिर अपने यहां की महिलाओं को अपने बारे में थोड़ा बताइए रितिका जी ताकि लोग जाने आप कौन है जी मेरा नाम रितिका है मैं क्राफटेज की फाउंडर हूं यहां पर हम लो क्राफटेज में वो लोग युगदान दे रही हैं मुझे यह पताते हुए काफी गर्व और खुशी हो रही है कि रितिका जो है वो अपने आसपास की महिलाओं को रोजगार भी दे रही है और साथ यह बहुत को सिखा रही है क्यार इनके यहां पर वरक्शॉप याभी मैं मौझूद हूँ और आपको बड़े तरीकी के सामानिया पर देखने को मिल जाएंगी क्राफ्ट देखने को मिल जाएगा लेकिन आज हम वोकस करेंगे इस कैंडल पर जी हां अगर आपके घर्दिवाली होती है कोई पूजा होता है तो आपको एक सिंपल सा सफेध रंग का क सारीके के रंग भी रंगे आपको कैंडल दिखाई दे रहे हैं इसका जो इजात किया है इन्हों रहे वह मैं अपसे मतलब आपसे कहानी जाना चाहूंगी कहां से आपने इसको मतलब सोचा कि क्राफ्टेज में कैंडल को लेकर आते हैं और फिर कैंडल का बिजनस करते हैं ज वह सोचे कि अच्छा से लो पसंद तो हम लोगाने भी आजे हो कि जो भी टॉट पॉलिशन फ्री है उसमें कुछ भी दुट पिनी कि का नहीं होगा नहीं होगा नहीं होगा हमारे जी फिर फाट जो चाय पीते हैं उसके उपर आपने जो है वह पैंटिंग कर दिया है पैंटिंग कर कि डॉट मंडाला पैंटिंग लुग वैक्स भर के इसमें जलने के बाद फ्रेग्नेंस भी करते हैं और यह चोटा सा कुलर आपको 10 गंटा जलेगा कम से कम तेखें कि पांच यह दस रुपे का यह चाय आपको इसमें मिलेगा और यह जो है वो दस दस गंटे जो है वो आपको लॉंग लास्ट करेगा मतलब होता है कि अब रात में हम लोग दिया जला के छोड़ देते हैं अब रात में पहले क्या होदा था कि एक बार दो बार दिया में तेल डाल दिये लेकिन आप इसका यह एक इसका वैक्स बनाने के लिए इसका वी यो बंता है माल बहुत कुछ बढ़़ए यह नौरम के लांटर Czyli scandals में गलाए नहीं तो नॉर्मली पहले ग्लास कैंडल या फिर रोज का फ्लोटिंग का यह सारा था अभी लोग में कैंडल्स के लेके भी और डिमांड बढ़ा है तो उनके डिमांड को देखते हैं हम लोग और प्रोड़क्स लेका है आपने कहा कि सबसे छोटा था और वह दस गंटे का ब आप जैसे यह देखें यह आपको रोज का है रोज प्योनी बोले या रोज बोली है यह आपको फ्लोटिंग में भी काम आएगा और नॉर्मल अच्छा लगेगा अच्छा लोगों को थोड़ा सा प्राइस के बारे में बता दीजे कि क्या प्राइस आप रखती है इन सारी अगर चोटे वाले के बारे में बात करो तो इसका कितना होता है जैसे जो फ्रेग्नेंस ये कैंडल जो भी है जो वेट उसका आता है उसे सब सम लोग प्राइस रखते हैं क्योंकि सारे का प्राइस अलग-अलग है और इसका जो रेट होगा वो बीस रुपे होगा है अगर 200 रुपीस जाएगा और कितने घंटे ये जलेगा ये आपको अप्रॉक्स ट्वेंटी तुट्टी फाइफ आर्स चल जाएगा अब से मतब समझ है कि एक पूरा दिन जलेगा इसको अना जी अब बुझा भी सकते हैं गर रात में इस्तमाल करना है अगर आपको तो कहीं भी जो मतब कैसा मैसूस होता है कि अब दीरे दीरे जो पहचान है वो ग्लोबल लेवल तक जा रही है जी ये अच्छा लगता है और काफी मेहनत है हम लोग का भी और हमारे आटिस्ट का भी तो सबका मेहनत रंग ला रहा है तो ये देखके बहुत खुशी होती है कि कहीं भी मे आती है आप यहीं पर आपके इसी वर्क्शॉप पर बनता है मैं देखना चाहूंगी कि किस जगह पर जो है आपका मेकिंग प्रोसेस होता है क्योंकि लोगों को लगता है कि बड़े बड़े इंजीनियर साते होंगे बनाने के लिए इन सारी चीज़ों को कि जिनको पता हो क कि कितने कॉंटिटी में क्या चीज़ डालना है बहुत एक्सपोर्ट बड़े बड़े आते होंगे तो ऐसी बात यह नहीं है आसपास की जो महिलाएं जो लड़कियां हैं जो सीखना चाहती है उनको रितिका सिखाती हैं ट्रेनिंग देती हैं और साथ में जो है इतना बोटा हो गया इसके नजर में तो बाहर से भी जो भी डिकॉर्मेंट है यह पर पूरी की जा रही है आपने कहीं बाहर भी पेजा करें को की विदेशों में भेजने का विदेश में अभी तुमकर नहीं मिला क्योंकि उसके लिए एक्सपोर्ट का लाइसेंस चाहिए होता है तो वो हम लोग का प्रोसेस में है, वो एक्सपोर्ट का लाइसेंस आएगा, क्योंकि वहां से भी डिमांड्स आते हैं, लेकिन हम लोग को भेजने में वो दिक्कत होती है, इसी कारण अभी उसका वो रुकाव है, लेकिन आल ओबर इंडिया भी हम लोग पुरा जा रहा है, इ एक दिन का सेल चार से पांच लाख रुपए, हार्ड अटक आने वाल है मेरा यहां पे, क्योंकि वो दिवाली में ज्यादा दिमांड्स आता है, और अल ओवर इंडिया में भी शिफिंग हो जाता है, और डेली हाट में भी हम लोग का स्टॉल्स लगता है, पटना में भी द अगर आप सही नजरीय से देखें तो बहुत कुछ दिखाई देगा और यहां पर अच्छा अच्छा लोग मतलब जो हैं वो ट्रेनिंग दे रहे हैं और काम कर रहे हैं, रोजगार दे रहे हैं, तो बहुत अच्छा लगा यह चीज जानके, चलिए देखते हैं कि में कैसे ह अच्छा खासा अमांट जो है, वो टीस तो हार या फिर पर्व में जो है, वो कैंडल के डिमांड बहुत जादा बढ़े हैं, जो लोग आप से सीखना चाहें, चलते थोरा सा आगे में, कि अगर कोई सीखना चाहे कि बनाना कैसे बनाना है, या फिर इसकी मेकिंग कैसे होती है, अगर कोई आप से जुड़ना चाहे, तो कैसे जुड़ेगा? यहीं से जो है, वो दो, चार, दस लागी कमाई होती है, और यहीं से जो है, वो अलग-अलग शेप दिया जाता है, यह जो आप रबड के, अब थोड़ा सा बताईगा मुझे कि कैसे इसको शेप देते हैं, क्या देते हैं, शिलिकॉन मोल्ड बोलते हैं, इसके अंदर में द दालते हैं, और निकालने के लिए आराम से ज़वते हैं, एंदर अमलोग गया, वो जरकां गया है, जो बड़ बाती है, जो बड़ा बाती हम शेप दालते हैं, इसको सीधा करके अनौब बाती हम लोग lasting smartने जैसे को आप देख रहे हैं, यह रोज का हो गया है? यह केक का है और बाकी सारे रोज वगेरा में यह सारे मोल्ट में डाले हुए है अच्छा वहाँ पर केक उसको दीज़ेगा तो यह जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हैं यह जो सिलकॉन का एक आप कह सकते हैं कि साचा जो बना हुआ है इसके अंदर से कैसा वैक्स निकलता है त इससे इन्हों ने इतना खुब्सूरत सा कुछ सोच लिया और बना लिया कि क्या रहा है इसमें रखा जाता भी BT तो फ़री थोड़ा सा थीक हो गया जय कर सांचे में यह जो इसका क्या काम यह तोड़ा लग दि दे रहे है यह यह अलग इसलिए शोब przोटोटाव में भूवार्पक अपि मैंक। नाल जाए को सतमिं पांटब्स दौबूरे वन गोश्किता है है तो लगबहना कि है कि एक दिन में ग монे क्डिन पिरते बना लेते हैं या फिर आपके साथ जो लोग रहते हैं वो मिलके बना लेते तो एक दिन में अलग-अलग मोल्ट से एप्रोक्स हंड़ेट से उपर कैंडल से निकल जाता है अगर जो भी ग्लास या कुलर का है वो तो जीतना रिक्वाइमन करना चाहता है तो इसको मिनीमम कितना इन्वेस्ट करना पड़ेगा लगाना पड़ेगा पैसा कि वो केंडल का बिजन शुरू कर ले अगर वो इन्वेस्टमंट तो सब के अपने पाके के उपर डिपेंड करता है लेकिन अगर हम अपना बता है तो हम जब स्टार्ट किये थे थे थोड़ा सा क्वांटिटी में अब इसका क्वांटिटी और डिमांड इतना जादा बढ़ गया है कि इस सेल भी जादा बढ़ गया है दस हजार चे शुरू किया था अभी रितिका जो है वो कितने तक पहुंच चुकी है कि इन सार पहले दस हजार से स्टार्ट किया था और आज मेरा इतना बड़ा हो गया है जो लोग ऐसा सोचते हैं कि महिलाओं के लिए कोई छेतर नहीं है यह स्कोप नहीं है उनको एक करें क्योंकि मांगे ही करें कि यह सार नहीं था एक बै אिद्स स्टार्ट किजिया और उसमें मैंने खरी यह से इसा नहीं कि हम पैसे लगा दिये बैठ गए तो वह इंकम जादा होगा उसके लिए महनत लगे रहने पड़ेगा तो वह जरूर आपका फलेगा फुलेगा फेल हो सकता है कि आप फेल हो जाएं बट उससे घबराना नहीं है दीरी दीर आपने भी कैंडल बनाओगा तो पहले कुछ ना कुछ फेलियर का सामना करना पड़ा होगा जैसे देखिए चलिए गि बिजनस करना तो अब रितिका से जुड़ सकते हैं आप सुझाओ ले सकते हैं कि बातचीत कीजे कि कैसे आप शुरू कर सकते हैं कितने अन्वेस्टमेंट होगा क्या होगा कैसे मार्केट तक पहुंचेंगे अभी तक इनको बहुत जादा अनुभा हो चुका होगा बाकी आ को कुछ ना कुछ बल दे रही है कि भाई आपके साथ हम हैं और आप कुछ कीजै तो आप क्ढेना चाहेंगे इंके बारे में हमारे साथ जरूर शेर कीज़ेगा मिलते अगले वीडियो में एक नही कहाणी और एक नही जैनकारी के साथ बहुत बहुत शुक्रिया